लोगडाउन के विकट समय से लेकर निरंद राश्ता के दौर के सांसद शंकर लालवानी के सानेद में काम करने वाली नमो नमो शंकर संस्था हर शेत्र के हर वर्ग के लिए सिवार्थ कारे कर दिया रही है कोरोना महमारी में जहां आज कई परिवार वास्विक सिती में अभी तक उभर नहीं पाए है और कई परिवार तो आज तक इस काल की उलजन में उलजे हुए है ऐसे में साल के सबसे बड़े तियोहार दिपावली में हर परिवार की घरों में रोशनी से लेकर पूचा पाठ एवं बच्चों की खुश्यों को लेकर संसा ने अपना कदम और आगे बढ़ाया है नमो नमो शंकरा के अध्यक्ष पंकच फतेह चंदानी एवं महिला शाखा ध्यक्ष सोना कस्तूरे ने बढ़ाया कि दिपावली तिवार को धुनधाम से मनाने के उदेश से घर घर स्वदीशी दीब जलाने का संकल्प एवं बस्तियों में सार्थक दिपावली मनाने के लि सिंदीक उलो ने इसे सादू वासवाने उद्यान में आयुजित किया गया कारिकरम का मुख्यों देश बस्तिवासियों के परिवारों के चहरे पर मुस्कान लाकर दिपावली पर्व को बड़ी धूम धाम से मनाना है इस अफसर पर पूजा गहलो जिनकी 22 नवंबर को पाटी जाए और मुझे इस बात की हुशी है कि उन्होंने बहुत सारी सामागरी दी पूजा की सामागरी मिठाई फटा के लाइट और उसके लावी कंबल एक भेहन की शाधी आने वाले दिनों में तो उनको पूरा शाधी के लिए जो आवशक्त सामागरी थी वो भी दिये नमनों शंक्रा दवरा, पंकर्च पते जिनननी, सौना कस्तृरी उनकी पूरी टीम लगातार करोना से हम देखते आरहे हैं की काम करती आरही और विशम परिसस्थिते में काम करही है जब लोग घरऊं में थे, तब से रही और दीवाली पर उपना है उसके पले उन्होंने र खुशियां आएगी और अच्छा कारिका में एक सारतक दिवाली वास्तोमान सम्हों खुशी बाटने से और बढ़ती है आज सिद्ध हुआ